Electrochemical theory of corrosion को वेट कोरोजन भी बोलते हैं और वो इसलिए बोलते हैं क्योंकि ये कोरोजन मॉइस्ट कंडीशन में होता है, मतलब वाटर की प्रेजेंस में होता है। और इस कोरोजन में इलेक्ट्रोकेमिकल सेल फॉर्मेशन होती है, इसी वजह से इसको इलेक्ट्रोकेमिकल थ्योरी ऑफ कोरोजन बोलते हैं। अब इसमें इलेक्ट्रोकेमिकल थ्योरी ऑफ कोरोजन में क्या होता है, एक हमारे पास बनता है एनोडिक एरिया, एक हमारे पास बनता है कैथोडिक एरिया। अब एनोड पर हमेशा ऑक्सीडेशन होती है। ऑक्सीडेशन का मतलब है लॉस ऑफ इलेक्ट्रॉन्स, मतलब जो मेटल होगा वो इलेक्ट्रॉन लूज करेगा। और जो भी एनोड होता है, एनोडिक एरिया का मतलब है एक ऐसा पार्ट जो रिएक्टिव पार्ट है, जो रिएक्ट करेगा। इसी वजह से कोरोजन हमेशा एनोड पर होता है। और कैथोडिक एरिया पर हमारे पास रिडक्शन होता है। रिडक्शन का मतलब है गेन ऑफ इलेक्ट्रॉन्स, मतलब जो भी यहाँ ऑक्सीडेशन में इलेक्ट्रॉन रिलीज़ हुए थे वो एनोड से कैथोड की तरफ जाएँगे, कैथोड पे उन इलेक्ट्रॉन्स का गेन होगा और वहाँ पर रिडक्शन होगी। तो ये सब चीज़ें जो हैं ये इलेक्ट्रोकेमिकल थ्योरी ऑफ कोरोजन में होती हैं। अब एनोड पर तो ऑक्सीडेशन हो रही है, मतलब मेटल रिएक्ट कर रहा है और इलेक्ट्रॉन्स लूज़ कर रहा है, पर रिडक्शन पर जो रिएक्शन होता है that is gain of electron, वो दो तरीके से हो सकता है। First by the evolution of hydrogen, मतलब जिसमें हाइड्रोजन रिलीज़ होगी, एक तरीका ये है। Second by the absorption of oxygen, मतलब जो कोरोजन हो रहा है, जो कैथोड पर रिएक्शन हो रहा है, that is in the presence of oxygen, वो ऑक्सीजन की प्रेजेंस में हो रहा है। तो ये जो दो सेपरेट चीज़ें हैं, ये दोनों ही तरीकों से कोरोजन हो सकता है और ये जो दोनों तरीके हैं ये कैथोड पर रिएक्शंस होंगे। अब सबसे पहले हम पढ़ेंगे by the evolution of hydrogen, मतलब जब हमारे पास कोरोजन तो हो रहा है पर कैथोड पर जो रिएक्शन हो रहा है वो by the evolution of hydrogen हो रहा है, उसमें हाइड्रोजन रिलीज़ हो रही है। अब जैसे यहाँ पर ये डायग्राम है, इसमें आयरन शीट है, आयरन शीट और ये आ रही है in contact with the acidic environment, acidic medium के कॉन्टैक्ट में है। अब यहाँ पर ये जो डार्क सा थोड़ा सा पार्ट दिख रहा है, ये है जिसने इस आयरन की शीट को इतने से पार्ट की, इतने आयरन की शीट के इतने से पार्ट को कवर किया है। मतलब ये वाला जो पार्ट है ये डायरेक्टली इस एसिड के कांटेक्ट में नहीं आ रहा, और बाकी का जो ये रिमेनिंग पार्ट है जिसके ऊपर कुछ भी चीज़ नहीं है, ये डायरेक्टली एसिड के कांटेक्ट में है। अब जब भी ऐसी कंडीशन आएगी जब हमारे पास एक पार्ट होगा जो डायरेक्ट एसिड के कांटेक्ट में है, जैसे ये वाला पार्ट और ये वाला पार्ट, पर दूसरा पार्ट है ये वाला जो एसिड के कांटेक्ट में नहीं है, तो हमारे पास एकदम से दो एरियाज़ बन जाएँगे। एक हमारे पास बन जाएगा एनोडिक एरिया, एक हमारे पास बन जाएगा कैथोडिक एरिया। एनोडिक एरिया होगा which is directly in contact with the acid, ये वाला एरिया, और जो कैथोडिक एरिया है वो वो वाला पार्ट है जो एसिड के कांटेक्ट में नहीं है।
अब एनोड पर ऑक्सीडेशन होना शुरू हो जाएगी, कैथोड पर रिडक्शन होना शुरू हो जाएगी और इलेक्ट्रॉन्स फ्लो करना शुरू कर देंगे फ्रॉम एनोड टू कैथोड। अब एनोड पर क्या होगा? एनोड पर मैंने आपको बताया कि anode is the part, anode का मतलब है कि रिएक्टिव पार्ट जो एकदम से रिएक्ट करना शुरू कर देगा। तो आयरन जो है क्योंकि यहाँ डायरेक्टली एसिड के कांटेक्ट में है और एनोड बन चुका है, तो ये क्या करेगा, एकदम से इलेक्ट्रॉन लूज करना शुरू कर देगा, इसकी ऑक्सीडेशन हो जाएगी। तो आयरन एफ ई से एफ ई टू पॉजिटिव बनाना शुरू कर देगा, मतलब ये अपनी मेटालिक फॉर्म से रिएक्टिव फॉर्म में आना शुरू हो गया और इसका डीके होना स्टार्ट हो गया। ये जो दो इलेक्ट्रॉन्स हैं ये एनोड से कैथोड की तरफ मूव कर गए और कैथोड पर हमारे पास रिडक्शन होना शुरू हो गई। रिडक्शन का मतलब है गेन ऑफ इलेक्ट्रॉन्स। अब गेन कौन करेगा इलेक्ट्रॉन? अब हम पढ़ रहे हैं कि जो ये वाला कोरोजन है by the evolution of hydrogen, this is taking place in the presence of acid. Acidic environment में ये हो रहा है और एसिड एक ऐसा सब्सटेंस होता है जिसके पास बहुत सारे एच पॉजिटिव आयंस होते हैं। इसका मतलब है कि यहाँ पर बहुत सारे एच पॉजिटिव आयंस प्रेजेंट हैं। अब ये एच पॉजिटिव आयंस जो होंगे ये इलेक्ट्रॉन्स गेन करना शुरू कर देंगे। एक एच पॉजिटिव ने एक इलेक्ट्रॉन लिया, दूसरे ने दूसरा इलेक्ट्रॉन लिया, एच एच बन गए और ये जो दो हाइड्रोजन एटम्स हैं दोनों मिलके हाइड्रोजन गैस बना लेंगे, हाइड्रोजन मॉलिक्यूल बना लेंगे। मतलब यहाँ पे हुआ gain of electrons, that is reduction, और वो हुआ कैथोडिक एरिया पर, कैथोड पर। अब अगर टोटल हम रिएक्शन देखें, ओवरऑल रिएक्शन देखें, तो हम ऐड कर देंगे इक्वेशन वन को और इक्वेशन टू को और हमारे पास फाइनल इक्वेशन बन जाएगी F E plus two H positive giving F E two positive plus hydrogen gas. मतलब आयरन जो है वो अपनी मेटालिक फॉर्म से रिएक्टिव फॉर्म में आना शुरू हो गया, डीके होना शुरू हो गया, और जो एसिड है वहाँ से एच पॉजिटिव आयन जो थे वो हाइड्रोजन गैस की फॉर्म में इवॉल्व होना शुरू हो गए, रिलीज़ होना शुरू हो गए। तो ये जो कोरोजन था ये था by the evolution of hydrogen. अब सेकंड हमारे पास आता है by the absorption of oxygen. अब भी कोरोजन होगा पर कैथोड पर जो रिएक्शन होगा अब उसमें हाइड्रोजन नहीं रिलीज़ होगी, उसमें ऑक्सीजन का गेन होगा। ये वाला जो कोरोजन होता है ये ऑक्सीजन की प्रेजेंस में होगा और by the absorption of oxygen तब कोरोजन होगा, ये उन कंडीशंस में होता है जहाँ पे हमारे पास आयरन सरफेस जो है that is in contact with the neutral medium, aqueous solution of salt, किसी सॉल्ट का एक्वस सॉल्यूशन है उसके कॉन्टैक्ट में अगर आयरन आ रहा है और ऑक्सीजन की प्रेजेंस है वहाँ पर, तो एकदम से कोरोजन होना शुरू हो जाएगा। और वो कैसे शुरू होता है, अब इस डायग्राम में हमारे पास ये आयरन शीट है, आयरन शीट है और यहाँ पे it is coming in contact with the neutral medium, aqueous solution of salt, उसके कांटेक्ट में आ रही है। अब यहाँ पे हमारे पास ऑक्सीजन है एनवायरनमेंट में और ये एक्वस सॉल्यूशन भी है। तो ऑक्सीजन की प्रेजेंस में क्या हुआ, जो ये आयरन है इसने ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट करके ऑक्साइड फिल्म बना दी। अब इसने अपने, ये आयरन का सरफेस है और इसके ऊपर ये जो है ये ऑक्साइड फिल्म बन चुकी है, ऑक्साइड फिल्म बन चुकी है। अब बाई चांस अगर ये ऑक्साइड फिल्म ब्रेक हो जाती है तो ये जो आयरन है ये फिर से न्यूट्रल मीडियम और फिर से ऑक्सीजन के कांटेक्ट में आ जाएगा, पर बाकी का जो ये रिमेनिंग पार्ट है इसके ऊपर ऑक्साइड फिल्म है जिसने कि इसको कवर किया है, तो ये डायरेक्टली इस सॉल्यूशन के और ऑक्सीजन के कांटेक्ट में नहीं आ पा रहा। इसका मतलब है कि जहाँ से ये जो ऑक्साइड फिल्म टूट रही है, ब्रेक हो रही है, ये वाला जो पार्ट है ये बन जाएगा रिएक्टिव पार्ट, जो रिएक्ट करना शुरू कर देगा, और जो भी पार्ट रिएक्ट करना शुरू कर देता है वो होता है एनोडिक पार्ट, एनोडिक एरिया। तो इसीलिए यहाँ पर हमारे पास बनना शुरू हो जाएगा एनोडिक एरिया, जहाँ से ऑक्साइड फिल्म टूट गई है, और जहाँ पे ऑक्साइड फिल्म अभी भी बनी है जिसने कि आयरन सरफेस को कवर किया है, वो हमारे पास मैक्सिमम पार्ट बन जाएगा कैथोडिक एरिया, जहाँ पर रिडक्शन होगी, ऑक्सीडेशन एनोड पर होगी और कैथोड पर रिडक्शन होगी। अब रिएक्शंस कैसे होंगे? एनोड पर ऑक्सीडेशन हो रही है, इसका मतलब है कि जो मेटल है, जो आयरन है, उसने इलेक्ट्रॉन लूज़ करना शुरू कर दिए, तो ये अपनी मेटालिक फॉर्म से फिर से रिएक्टिव फॉर्म में आ गया, एफ ई टू पॉजिटिव बनाना शुरू कर दिए और इलेक्ट्रॉन लूज़ कर दिए। जो ये दो इलेक्ट्रॉन्स है ये एनोड से कैथोड की तरफ मूव कर रहे हैं, तो यहाँ से ये इस पार्ट की तरफ जा रहे हैं या फिर यहाँ से इस साइड जा रहे हैं, मूव कर रहे हैं एनोड टू कैथोड। अब कैथोड पर क्या हो रहा है, ये हमारे पास इस मीडियम में हमारे पास यहाँ पर ऑक्सीजन भी है, वाटर भी है और इलेक्ट्रॉन्स भी हैं, जिनकी वजह से क्या होगा, फॉर्मेशन ऑफ हाइड्रोक्साइड आयंस। और जैसे ही फॉर्मेशन ऑफ हाइड्रोक्साइड आयंस होगी, ये हाइड्रोक्साइड आयन इस एफ ई टू पॉजिटिव के साथ रिएक्ट करके फेरस हाइड्रोक्साइड बना देंगे, F E O H twice, और आयरन हमारा अब ख़राब होना शुरू हो गया और रस्टिंग की प्रोसेस जो है वो स्टार्ट होगी। अब F E O H twice जो है, अगर उसको और ज़्यादा ऑक्सीजन मिलेगी, वाटर मिलेगा, तो अब हमारी रस्ट बनना शुरू हो जाएगी F E O H thrice. धीरे धीरे ये रस्ट बनती रहेगी और हमारा जो मेटल है, जो आयरन है, वो धीरे धीरे ख़राब होता रहेगा, होता रहेगा और ख़त्म हो जाएगा। तो ये वाली जो प्रोसेस थी ये भी कोरोजन था, but it was by the absorption of oxygen. यहाँ पर ऑक्सीजन की एब्जॉर्प्शन हुई, ऑक्सीजन का यूज़ हुआ और ये वाला कोरोजन हुआ इन न्यूट्रल मीडियम। सॉल्ट का सोल्यूशन है, एक्वस सॉल्यूशन ऑफ सॉल्ट, उसके कॉन्टैक्ट में जब आयरन आ रहा है। और ये पार्ट हमने पढ़ा फर्स्ट पार्ट, जहाँ पर कोरोजन हो रहा था but by the release of hydrogen, जहाँ पे हाइड्रोजन निकल रही थी। और ये तब हो रहा था जब हमारे पास आयरन शीट जो थी वो एसिड के कांटेक्ट में आ रही थी। तो दोनों ही प्रोसेसेस में कोरोजन हो रहा था।
बट एक by the evolution of hydrogen और दूसरी by the absorption of oxygen. And एक और जो इम्पोर्टेंट चीज़ है कि जब भी एसिड के कांटेक्ट में आएगा मेटालिक सरफेस, उसका कोरोजन होगा तो वो बहुत फास्ट होता है, क्योंकि ज़्यादातर जो पार्ट होता है, जैसे यहाँ पे हम मैक्सिमम पार्ट देख रहे हैं वो एनोडिक पार्ट है, मतलब ये रिएक्टिव पार्ट है, यहाँ सारे पार्ट से आयरन ख़राब होना शुरू हो चुका है। पर जब हमने इस सेकेंड पार्ट में देखा तो इसमें क्या हुआ, जब by the absorption of oxygen corrosion हुआ तो यहाँ पे मैक्सिमम जो पार्ट है ये ऑक्साइड फिल्म से कवर्ड है, सिर्फ थोड़ा सा ऐसा पार्ट है इसका जो कि रिएक्टिव बन रहा है, जो एनोडिक बन रहा है, तो इसीलिए न्यूट्रल मीडियम में कोरोजन धीरे धीरे हो रहा है, पर एसिडिक मीडियम में कोरोजन बहुत फास्ट हो रहा है।